आज मैं आप लोगों को बीच में बताने जा रहा हूं कि आपकी दुकान में ग्राहक कैसे बढ़ेगा, आपका व्यापार में वृद्धि कैसे होगा, ये आज आपको मैं वीडियो में बताने जा रहा हूं। आप लाखों करोड़ों रुपया का पूंजी लगा करके, बैंक की कर्ज लेकर के आप कारोबार कर रहे हैं, लेकिन आपकी दुकान चल नहीं रहा है। आप हर प्रकार की प्रयास कर रहे हैं, उसके बावजूद भी दुकान में कोई ग्राहक आ नहीं रहा है, ग्राहक का तांता नहीं लग रहा, भीड़ नहीं लग रहा है। तो आज आप सभी की फरमाइश को लेते हुए, आप सभी की फरमाइश को देखते हुए मैं आपके बीच में ये वीडियो को बनाया हूं। इसे आप जरूर से ध्यान से देखने का प्रयास कीजिए, स्किप ना कीजिए। ये आप ये वीडियो आपके लिए बहुत नया होने वाला है। अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे तो आपकी दुकान में ग्राहकों का तांता लगा रहेगा, आपकी दुकान में भी भीड़ लगा रहेगा, जो कि बड़े बड़े शोरूम में जैसे भीड़ लगता है तो आपके मामूली दुकान में भीड़ लगेगा। तो आइए आप मेरे वीडियो बने रहे। अगर आप मेरे चैनल में नए आए होंगे तो आपके मोबाइल स्क्रीन पर लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को जरूर दबा दे और बेल घंटी को भी जरूर प्रेस कर दे, ताकि आपके बीच में आपकी हर प्रकार की समस्याओं का समाधान का वीडियो सर्वप्रथम आपके बीच में पहुंच सके। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल, जय माँ तारा। मैं हूं तांत्रिक Chandan Shastri, आप सभी को मेरे YouTube channel Tantra Mantra Tone Totke में हार्दिक स्वागत है। आइए आपको मैं बताने जा रहा हूं कि आपके व्यापार में वृद्धि कैसे होगी, आपकी दुकान में ग्राहक का भीड़ कैसे बनेगा, ये चीज मैं बता रहा हूं। आप एक काम कीजिएगा, शनिवार के दिन में किसी भी चलती और नामी आपके इलाका में जो भी हार्डवेयर दुकान होगा, उस हार्डवेयर की दुकान से दो चार की संख्या में नट बोल्ट खरीद लीजिएगा, साइज कुछ भी चलेगा।
उसे खरीद करके जैसे कोई नहीं जाने, चुपके से आपको खरीदना है और उसको किसी भी शीशी में, कांच के बॉयम या शीशी में डाल करके दुकान के किसी भी कोना में आपको छुपा करके रख देना है। ये एक पॉइंट हुआ। दूसरा पॉइंट, शनिवार के दिन में एक हरा कागजी नींबू लीजिएगा और हरे कागजी नींबू सबसे नीचे रहेगा और ऊपर में सात हरा मिर्च को जो है काले धागों में पिरो करके, माने सीढ़ी के आकार में बना करके आपकी दुकान या आपकी प्रतिष्ठान में आपको लगाना है प्रत्येक शनिवार के दिन में। ये दूसरा क्रिया। तीसरा क्रिया, शनिवार के दिन में जो है आप काला उड़द जो है मार्केट से खरीद लीजिएगा और 300 ग्राम काले उड़द का आटा से एक आधा और कच्चा पक्का रोटी बनाइएगा, आधा कच्चा आधा पक्का रोटी बना करके उसमें सरसों से तेल का चुपड़ करके आप अपने सर में सात बार घुमा लीजिएगा एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी से उल्टा, और उसे घुमा करके आपके आसपास आजू बाजू कहीं भी, भी साइड इलाका में जा करके इसे आपको किसी भी काले भैंस को खिला देना है या भैंसा को खिला देना है। इतना कर दीजिएगा। तीसरा और चौथा उपाय, आप जो है 50 ग्राम काला उड़द लीजिएगा गुरुवार के दिन में, और उस 50 ग्राम काला उड़द को आप एक किसी भी कटोरों में, चाहे चांदी का हो, चाहे तांबा का हो, चाहे पीतल का, कोई भी कटोरी में रख करके इस मंत्र का जाप कीजिएगा। ओम श्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमो नमः, ओम श्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमो नमः, ओम श्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमो नमः। इस मंत्र को जाप करके 21 दाना जब भी आप दुकान में झाड़ू पोछा सब लगा लीजिएगा, दुकान साफ सुथरा कर लीजिएगा। जब दुकान, जब दुकान आप खोलते हैं तो आप 21 20 पीस जो है काला उड़द लीजिएगा और उस उड़द को ध्यान में रखते हुए जो मैंने मंत्र बताया, ओम श्रीं श्रीं कमले कमलाय प्रसिद्ध प्रसिद्ध ओम श्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र को बोलते हुए 21 बार आप उस काला उड़द के तरफ में देख करके और उस काला उड़द को आपके दुकान में चारों तरफ में बिखर दीजिएगा। ये चीज आपको करना है। ये क्रिया अगर आप करते हैं तो आपके दुकान में, आपको प्रतिष्ठान में, चाहे आप कोई भी कारोबार कीजिए, चाहे आप कपड़े का कारोबार कीजिए, चाहे आप ब्यूटी पार्लर की कारोबार कीजिए, चाहे आप वकालत के पेशे से जुड़े हुए तो उसकी कारोबार कीजिए, चाहे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है तो उसमें भी आप इसको कर सकते हैं। ये सारे क्रिया को अगर आप कर देते हैं तो आपकी दुकान, आपकी प्रतिष्ठान में ग्राहक और कस्टमरों की तांता लगा रहेगा और भीड़ जो है हुजूम की तरह आपको रहेगा। ये चीज को आप जरूर अपनाइए। ये मैं आपको आजमाया हुआ और तरह तरह का जो हथकंडा जो आपको बीच में अपनाते हैं लोग, आपको बिजनेस को, व्यापार को जो परेशानी में डालने का प्रयास करते हैं, उसे भी आपको मुक्ति मिल जाएगा। मैं यही शुभकामना के साथ फिलहाल मैं आपसे विदा लेता हूं। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल, जय माँ तारा। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिएगा।